कई सारे बच्चों का ये प्रश्न होता है कि सर हम तैयारी भी अच्छी करते और हमने सारे प्रश्न लिखे भी सही थे, लेकिन फिर भी हमारे अच्छे नंबर नहीं आ रहे हैं, हम टॉपर लिस्ट में क्यों नहीं आ रहे? टॉपर बच्चे कैसे लिखते हैं ताकि वो अच्छे से अच्छे नंबर प्राप्त करते हैं और किस तरीके से वो मेरिट लिस्ट में आते हैं। तो आज के चैप्टर के अंदर, आज के टॉपिक पर हम इसी पर बात करेंगे। ये इस टॉपिक का दूसरा पार्ट, इससे पहले का पहला पार्ट भी लॉकडाउन और उससे उत्पन्न परिस्थितियों वाला मैंने लाइव सेक्शन करवाया था, उसमें भी देख लीजिए अगर आपने वो नहीं देखा। आज यहाँ मैं आपके सामने बोर्ड की कॉपी के ऊपर देख करके हम डिस्कस करेंगे कि आखिर टॉपर बच्चे कैसे लिखते हैं और किस तरीके से वो एग्जामिनर को इम्प्रेस करते हैं। मैंने उस पॉइंट में भी आपको बताया था, उस चैप्टर में भी, कि टॉपर बच्चे हमेशा ऐसे लिखते हैं और नंबर तभी आपको मिलते हैं जब आप एग्जामिनर को इम्प्रेस करते हो, उसको प्रभावित करते हो। यानी आपकी जो लिखावट की शैली है वो शैली ऐसी होनी चाहिए कि उसका एग्जाम सॉरी अपने जांचकर्ता पर क्या पड़े, सकारात्मक प्रभाव पड़े। तो उससे संबंधित कुछ बातें मैंने पिछले पार्ट में भी की थी, उस पार्ट को भी आप जरूर देखें और कुछ बातें इस पार्ट में भी हम करेंगे। तो नमस्कार विद्यार्थियों, मैं हूं अशोक कुमार और आपका मेरे चैनल study58 में स्वागत है। वीडियो को लाइक करें, लाइक करने के साथ साथ में शेयर जरूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद। तो देखो, एग्जामिनर नया होता है आपके लिए और आप भी नए होते हो एग्जामिनर के लिए, क्योंकि स्कूली एजुकेशन के अंदर जब एग्जाम होती है तब क्या होता है, तब आप और आपका जो जांच करता है यानी वो आपसे परिचित होते हैं, आपकी लेखन शैली वगैरह सारे से। लेकिन यहाँ एग्जामिनर के लिए आप नए होते हो बिल्कुल, और एग्जामिनर के पास भी एक निश्चित समय होता है और निश्चित समय के अंदर उसको कॉपी जांच करके क्या करनी पड़ती है, बोर्ड भेजनी होती है। तो आपको कुछ बातें ध्यान रखनी है जिससे एग्जामिन सॉरी अपने जांचकर्ता पर क्या पड़े, सकारात्मक प्रभाव पड़े और वो आपसे क्या हो जाए, इम्प्रेस हो जाए और इम्प्रेस होकर के आपको क्या करे, अच्छी तरीके से नंबर दें। क्योंकि कॉपी पर कहीं भी आप देख सकते हो रोल नंबर के अलावा और ये सारी जो डिटेल देख रहे हो इसके अलावा कहीं आपका उल्लेख नहीं होता, यानी जो जांच करता वो आपको नहीं जानता। अब देखो पहली बात, देखो हम पहले पेज पर आ चुके हैं और ये पहला पेज ही आपको नंबर दिलवाता है और जांचकर्ता के दिमाग के अंदर आपकी छवि बैठ जाती है कि इसको कितने नंबर देने। इसी पेज को देखते ही वो निश्चित कर लेता है कि आप टॉपर बनोगे या पीछे रहोगे, मतलब आपको कितने नंबर देने वो यहीं से आधार बना लेता है। निश्चित होता है, कम समय होता है, ज़्यादा वो कभी भी सारी चीज़ें नहीं पढ़ पाता एक एक लाइन को। और दूसरी चीज़, अगर उसको लिखने में या सॉरी यानी लिखावट से उसको कोई दिक्कत हुई, पढ़ने में दिक्कत हुई एग्जामिनर को, किसको, परीक्षक को, तो वो क्या कर लेगा, आपके अंदर उन चीज़ों को या तो इग्नोर कर देगा या फिर सही तरीके से आपका जांच नहीं होगा। तो इस चीज़ को ध्यान रखें, हमेशा पहली चीज़ लिखे खंड के अंदर, अगर जितना संभव हो सके, जैसे अ खंड, ब खंड, स खंड के ऐसा बनाकर लिखे और पहली लाइन में प्रश्न आप लिख करके ऐसा एक लाइन खाली छोड़ दे, दूसरी लाइन में उत्तर लिखे और जो उत्तर है इसमें त्रिपिटक किस धर्म से, तो त्रिपिटक लिखा बहुत धर्म से, देखो इसने नीचे अंडरलाइन की है, तो यही आप क्या क्या करनी, अंडरलाइन करनी, ये चीज़ एक्स्ट्रा लिखी है। इतना नहीं लिखते तो भी पूरे नंबर बन जाते, लेकिन ये टॉपर बच्चा एग्जामिनर को इम्प्रेस कर रहा है, तो इसलिए इसने ये सारी चीज़ें की भी त्रिपिटक तीन है, सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक। यानी मैंने फिर से आपको कहूँगा कि पहला पेज इतना इफेक्टिव लिखे, यानी पहले पेज पर उन्हीं प्रश्नों को हल करें जो आपको सौ प्रतिशत याद हो, सौ प्रतिशत यानी आपको पूरा आत्मविश्वास है कि मैं जो लिखूंगा सही लिखूंगा। एग्जामिनर के पास टाइम कम होता, इसलिए आप उसको घुमाए नहीं, घुमा फिरा कर नहीं लिखे, पॉइंट टू पॉइंट बात लिखे, सीधी जो बात पूछी है वही चीज़ लिखे। दूसरा प्रश्न हम देखते हैं, जैसे देखो यहाँ पर पूछा था विजयनगर की साम्राज्य की स्थापना किसने, सीधा लिख दिया हरिहर का। आगे एग्जामिनर को इम्प्रेस करने के लिए चीज़ इसके नीचे अंडरलाइन कर दी और इम्प्रेस करने के लिए लिख दिया कि तुंगभद्रा नदी के किनारे तेरह सौ सैंतीस सन आपको याद हो तो ही लिखें, अन्यथा नहीं लिखें। वैसे ये सारे प्रश्न आपको लिख दिए। यहाँ सिर्फ पूछा था अश्वघोष किस शासक के दरबार में रहते थे, तो कनिष्क, और पीछे लिखा कौन सा कि कुषाण शासक, फिर इन्होंने की रचनाएं लिख दी। तो ये सारा आप देख सकते हो और यहीं से एग्जामिनर ने इसको क्या बना दिया, टॉपर बना दिया। ये सारी चीज़ें पढ़ ली। अब आगे की चीज़ अगर थोड़ा बहुत आप के अंदर कोई त्रुटि भी रही है तो एग्जामिनर उस चीज़ पर ध्यान नहीं देगा। और अगली चीज़ लिखावट क्लियर होनी चाहिए। देखो अक्षरों के बीच में इसने क्या किया है, गैप छोड़ा है, यानी खुले लिखें, कचरा पात्र कीड़े मकोड़े के ये जो पैरों जैसा नहीं लिखें। कई सारे बच्चे ऐसा गंदा लिखते हैं कि एग्जामिनर, ज़रूरी नहीं कि आपकी लिखावट अच्छी हो तो ही नंबर मिलते, इसकी लिखावट इतनी अच्छी नहीं मिली है फिर भी ये टॉपर्स हैं। और जिससे गलत हो जाए तो फिर देखो एक लाइन ही बीच में कैसे किया, वैसे खड़ना, आप ऐसे पूरा कट कट नहीं करें, ये भी एग्जामिनर पर क्या डालता है, गलत प्रभाव डालता है। ऐसे अंडरलाइन करना है, जैसे चतुर्थ बोध संगीति पूछा तो उत्तर के नीचे आप अंडरलाइन और सीधी एग्जामिनर की दृष्टि उत्तर पे जाएगी, बस आपको नंबर देकर वो आगे बढ़ जाएगा। जैसे यहाँ भी देखो, यहाँ अंडरलाइन कर दिया, सीधा नंबर दिया, एग्जामिनर आगे बढ़ गया। यहाँ पर भी सीधे सी आप उस चीज़ को क्या करो, अंडरलाइन कर दो। चलो ठीक है, ये वन लाइन वाले। अब दो नंबर वाले क्वेश्चन खंड संख्या ब में, तो या तो ऐसे लिखिए या फिर आप इनको पॉइंट टू पॉइंट लिखिए, है ना। जैसे यहाँ लिखा ऐसे एक दो ऐसे वन टू ऐसे नंबर लगा करके कि सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी और लगभग तीन बारह चौदह फीट की चौड़ी होती थी और राजकर फिर जल निकास प्रणाली, और ये किसमें, नगर नियोजन से संबंधित है।
ठीक है, तो इस तरीके से आपको क्या करना इम्प्रेस। इसके बारे में आपको एक और कॉपी दिखाऊंगा जिसमें भी टॉपर ने कैसे लिखा। यहाँ भी इसने हमीर वाला बौद्धिक प्रश्न था कि अलाउद्दीन खिलजी ने सिंध के षड्यंत्र में न पड़कर आक्रमण करते, यानी उसके संधि के वाले, सिंध नहीं है सॉरी, संधि वाले षड्यंत्र में न पड़कर उस पर आक्रमण करते, अपने पड़ोसी राज्यों से मित्रता रखती और रणमल और रतिपाल जैसे देशद्रोहियों को उच्च पद न देकर निर्वाचित कर देती। ठीक है, ये सारी देख लीजिए इसकी। फिर मैं अगली दूसरी कॉपी आपकी टॉपर की वो भी आपके सामने अभी रखूँगा। ठीक है, इससे पहले खंड स देख लीजिए इसका, है ना, कितना बेहतरीन लिखा है। और इसी ने इसको सारे प्रश्न खंड के अंदर किए। ये खंड भी, ये पॉइंट बनाइए, ऐसा लिखिए आप, है ना, फिर नीचे अंडरलाइन कीजिए ऐसा, है ना। तो यही तो खासियत है टॉपर बच्चों की। ये देखिए आप इस तरीके के आप लिखिए तभी आपके अच्छे नंबर्स मिलेंगे। ये सारे प्रश्नों में देखो, ये चार अंक वाले प्रश्न हैं, तो किस तरीके से आपको ऐसे ही इसके हेडिंग डालने और हेडिंग डालकर फिर आपको क्या करना है, वर्णन करना है। देखिए यही तो है बच्चा टॉपर, और इसको टॉपर बनाया किसने है, इसकी लेखन शैली ने इसने प्रभावित किया। आप भी जानते हो, आपको भी याद है, आप भी कॉपी में सही लिख कर आते हो, लेकिन मैंने कहा ना एग्जामिनर के अंदर नंबरों की एग्जामिनर, सॉरी बार बार एग्जामिनर शब्द आ जाता है, जांच करता नंबरों की बारिश तभी करता है जब क्या करता है, आप उसको इम्प्रेस करो, उसको प्रभावित करो, आपकी लिखावट, आपकी शैली उस पर सकारात्मक प्रभाव, उसको कॉपी जांचने में आसानी हो। बिल्कुल इसने अक्षरों को खुला लिखा है और पॉइंट टू पॉइंट हेडिंग डाल डाल कर लिखा है, तो एग्जामिनर यहीं पढ़ लिया, ये पढ़ने की उसको ज़रूरत नहीं, उसको कॉपी। और जितनी आपकी जांचकर्ता को कॉपी जांचने में आसानी होगी उतना ही वो नंबर आपको अधिक देंगे, है ना। ये सारे चार नंबर देखो, सारे प्रश्नों में उसको किस तरीके से लिखा है, वैसे ही एक तो तरीका ये है और दूसरा मैं आपको बताऊंगा ये पॉइंट वाला, जैसे इसने एक दो तीन चार ये पॉइंट बना लिए, ठीक है ना, ये पाँच छः इस तरीके से पॉइंट बनाकर लिखो। यहाँ भी देखो अर्जुन लाल सेठी प्रारंभिक जीवन, क्रांतिकारियों से संबंध, अन्य कार्य, ये सारी की सारी चीज़ें ऐसे ही लिखोगे तभी आपको क्या होगा, पूरे नंबर आएंगे। यह सारे हेडिंग डाल डाल करके वर्णन किए हैं। ये देखिए पूरे प्रश्न। अब हम बढ़ेंगे क्वेश्चन अगले, जो छः अंक वाला ये क्वेश्चन आ चुका है, क्वेश्चन संख्या अट्ठाईस उनतीस छः अंक है। ये देखो राजा लिखा, चोल प्रशासन, फिर मंत्री परिषद, अंडर अंडरलाइन की है, आप इसको अलग पेन से भी लिख सकते हो। ये सारा देखिए किस तरीके से कर व्यवस्था वगैरह पूरा ऐसे आप पॉइंट बना कर लिखे तभी आपको अच्छे नंबर प्राप्त होंगे। ये फिर महात्मा गांधी वाला था तो उसका जीवन परिचय है ना, उसके बाद खेड़ा आंदोलन, चंपारण आंदोलन, अहमदाबाद आंदोलन, पूरी तरीके से ऐसे ही। फिर ये मानचित्र किस तरीके से भरना ये जानिए। और ये तो था एक ही प्रश्न आता था, इस बार आपके दो प्रश्न आएंगे। तो जैसे इस एक में इन्होंने रोमन से अंकित किया सारे स्थानों को, तो एक पर आप दूसरे वन टू थ्री फोर या ए बी सी डी से अंकित करना है और वो लिखना भी है, इस बार थोड़ा ध्यान देना है। इससे संबंधित कैसे लिखना है, मैंने पूरे वीडियो डाल रखे हैं, आप चैनल पर जाकर पूरा देख लीजिए, काफ़ी सारे आपको इससे संबंधित वीडियो मिल जाएंगे। तो उसके अंदर मैंने सारी बातें समझा रखी, या फिर आप मेरे ब्लॉग KABIRCLASSES58 पर चल जाइए, गूगल पर ढूंढ करके और वहाँ से पहुँचिए। ये सारे गांधी जी से संबंधित था, तो गांधी जी ने कौन से आंदोलन चलाए, क्या किए, ये सारी बातें यहाँ पर इन्होंने क्या की है, लिखी हुई है। इसी बात को आपको ध्यान रखना। अब तीसरा क्वेश्चन यहाँ इसने नहीं लिखा, लेकिन आप लिखिए कि इसका उत्तर मानचित्र में है। जैसे आपके दो प्रश्न आएंगे, प्रश्न संख्या 24 और 25, तो उसमें लिखिए इन प्रश्नों का उत्तर मानचित्र में, और खाली पेजों को ऐसे काटना, ये भूलना नहीं है, ठीक है ना। अब मैं आपको दूसरे टॉपर्स की एक कॉपी दिखाता हूँ। ये है दूसरे टॉपर्स की कॉपी। तो देखो इसने भी देखो बात पॉइंट टू पॉइंट लिखी, आप ऐसे भी लिख सकते हो, उतना वर्णन नहीं करो वन लाइनर में, आपको पता है कि मेरे पास कम समय, तो ऐसे लिखिए, सीधी पॉइंट टू पॉइंट बात लिख दी इसने, है ना, जो पूछा वही लिख दिया, है ना। बाकी लेकिन नीचे अंडरलाइन वाली बात आप ज़रूर कीजिए, है ना। ये सारे ये खंड ब, इसने भी खंड वाइज प्रश्न किए, तो इस चीज़ का एग्जामिनर पर बड़ा इफेक्टिव प्रभाव पड़ता है। और फिर ऐसे वन टू लिख करके कीजिए, जैसे इसने अगले, या तो वैसे नहीं तो ऐसे नंबरिंग कीजिए आप, नंबरिंग ये पॉइंट है तो पॉइंट बनाकर आप अपनी बातों को क्या कीजिए, लिखिए। जैसे इसने पॉइंट खंड संख्या स में ज़्यादा बनाए हैं 4 नंबर वाले, उसने तो क्या किया हेडिंग डाले हैं, या तो आप हेडिंग डालिए, हेडिंग नहीं डालिए तो आप इस तरीके से आप 1 2 3 ऐसे पॉइंट अलग अलग बीच में आप लाइन छोड़कर कितना खुला बीच में आप गैप देखिए, यही ध्यान रखना है आपको, खुला लिखना ताकि एग्जामिनर को पढ़ने में क्या हो बड़ी आसानी। और जब कॉपी जांचकर्ता को पढ़ने में आसानी होगी तो आपके लिए नंबरों की क्या रहेगी, भरमार रहेगी। तो आज के वीडियो में हम इतना ही देखेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।